आपका स्वागत है आज शाम तक के खबरों को जाने से पहले एक निज़र डालते हैं अब तक की सूर्कियों पड़ बिहार में महंगा हुआ 19 किलो वाला गैस सिलंडर आज से पूरी तरीके से बंद रहेगी 46 ट्रेने कोरोना से जानकोने वाले लोगों के आश्रितों को मिलेंगे 50,000 रुपए एक्स्ट्रा नौके जरन की मतगरना में आज कई प्रखंडों के आये रिजल्ट दर्भंगा को बिहार की उपर राजधानी बनाने का आया प्रस्ताव तो आई अब जानते हैं खबरे विस्तार से बिहार में महंगा हुआ 19 किलो वाला गैस सिलिंडर महंगाई की मार्जवेल रहे लोगों को एक और जटका आज महीने की शुरुवात की साथ ही लगा है आज से राज में 19 किलो वाला कमर्सियल सिलिंडर यानि की वेवसाइक सिलिंडर 103 रुपए और 50 पैसे महंगा हो गया है जसके बाद अब इसकी नई कीमत 2,213 रुपए से बढ़ा कर 2,316 रुपए 50 पैसे कर दी गई है हालांकि इस महीने में घरेलू रसवी गैस सिलिंडर की कीमतों में कोई बडोतरी नहें की गई हैуч्यों थोरी रहत की बाद है गरेलू सिलिंडर जने की 14.2 कीलो वाला सिलंडर में 997 रुपय में मिलेगा जबकि 5 कीलो वाला सिलंडर 326 रुपय में पहले के तरह ही मिलेगा साथ ही आपको बता दे कि कंपोजिट सिलेंडर की दाम को इस महीने 50 पैसे घटाया गया है जिसके तहट 10 किलो वाले कंपोजिट सिलेंडर की कीमत नवंबर में 703 रुपे थी जो की दिसंबर में घटकर 702 रुपे 50 पैसे में मिलेगा ये नई दरे आज से प्रभावी हो गई ह आज से पूरी तरीके से बंद रहेगी 46 ट्रेने बिहार में ठंड और कोहडे के बढ़ने के साथ ही ट्रेनों के पहियों पर ब्रेक लगना शुरू हो गया है यही कारण है कि ठंड को ध्यान में रखते हुए आज से 46 ट्रेनों के परिचारन को पूरी तरीके से बंद किया ज गई है मतलब जो ट्रेन सब्ता में पूरे साथ दिन चल रहे थे वो अब पांच या फिट शे दिन ही चलेंगे पुर्मद रेलवे के सी पी आरो राजेस कुमार की माने तो यह व्यवस्था एक दिसंबर से लेकर एक मार्स 2022 तक की लिए की गई है आपकी जानकारी के लिए पत्ना परशासन विभाग की तरब से मिली जानकारी की इनसार पत्ना के हिस्से में अब सारण और वैसाली की जमीन भी आ गई है जिसके तहत जेपी सेतु पहले जा घाट कंगन घाट सहीत सारन जिली की 3212 और वैसाली जिले की 331 दिसाफलिब 5 एकर जमीन पत्ना जिले में जाएगी जिसके बाद पटना डीम के चेतरादिकार को बिहार सरकार की तरफ से बढ़ा जिया गया है राजर सुएम भूमी सुधार विभाग और मंत्री मंदल सचिवारे की तरफ से जमीन हस्तांतरन का ये प्रस्ताव सुख्रित हो चुका है अब इसे लिकर सामाने प्रशास प्रशासन ही हस्तांतरित इलाकों में पुलिस प्रशासन से जुरी ववस्ता बहाल करेगा अब महलाएं चुराएंगी शिराब की बुरी लत बिहार के राज़ानी पटना में शिराब बंदी कानून को पुख्ता और सक्तिक के साथ ही लागों करवाने का जिम्मा अब इस दस्ते के माध्यम से मिले ठोस इंपुट के बल पर पुलिस सबूत के आधार पर कारवाई भी करेगी इसके तहरत जिरे में बाल विकास पर योजना प्रदादीकारी महला पर वेख्षक और अंगनवारी सेविका, साहिका, जीविका, दीदी, आशा और टोला सेवकों के निटवर्क से इंपुट लिया जाएगा, जिसके बाद शराब पीने बालों की लद्ध चुराने के लिए उनकी काउंसिलिंग भी कराए जाएगी। की रूप में राज अपदा मोचन निदी से करने का फैसला लिया है, जिसके बाद राज सरकार ने भी यह अथिरक्त बुगतान करने का फैसला किया, जिसके इंतरगत सभी जिलों को 8,815 COVID-19 से इम्रित व्यक्तियों के आश्रितों को भुगतान हेतू, कुल 44 दसबलब 075 करो रुपे आवन्रित किये गये हैं, जिसका बुगतान जिला पदाधिकारी के इस तर से किया जा रहा है, नौवे चरन की मतगना में आज कई प्रिखंटों में आए रिजल्ट, राज में 33 वंचाय चुनाव की नौवे चरन की मतगना आज सुबह से ही गड़ी सुरक्षा के ब उक्ता ववस्था की गई थी, साथ ही सुबह से ही प्रत्याशी और उनकी समर्थकों की भीर भी जुटनी शुरू हो गई थी, जरान कई जगह पर नए प्रत्याशियों पर लोगों ने भरोसा जताया, जबकि कई पंचातों में पुराने लोग ही काबिज रहे, बताते चले के सरन में 26,831 पदों के लिए चुना हुआ था, जिसमें से 97,878 प्रत्याशी नामांकन पत्र दाखिल करके चुनावी वैदान में उतरे थे, इसके लिए 29 नवंबर को ही वोटिंग हो गए थी, अब दो चरन के मत्यदान होने बाकी रह गया है ज्यादा पानी पीना बन गया राजत सुप्रेमों के लिए खतरनाक, हाल की दिनों में बिहार की दाजनेती में लंबे समय के बाद एंट्री लेने वाले आरजेटी सुप्रेमों लालु प्रसाद यादव बीते दिन अचानक से बिमार पड़ गये थे, जसके बाद अचानक उन्हें बिहार से दिल्ली जाना परा था, जहां उन्हें एंस में बढ़ती किया गया, तो वहीं अब उनकी पतनी वा बिहार की पूर्व सीम, रावरी देवी ने अचानक से उनकी तबियत खराब होने की वज़ा बताई है, रावरी देवी ने बताया कि ज़्यादा पानी पीने की वजह से लालो यादः को ऐमस में बढ़ती चैना है, कि किडिनी की बिमारी की वज़ा से उन्हें जदा पानी पीने से रोक दिया गया है, मगर पानी को ज़्यादा मात्रा में पीने की वज़ास से वे बिमार पड़ गया, हलांकि अभी वो डॉक्टरों की देख र इसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या 38 पर पहुंच गया इस दौरान अगर हम प्रभावेत जिलों की बात करें तो दर्भंगा किशन गंज मुझदपरपूर और वैशाले जीरे से एक एक मरीजों की फुष्टिवी है तो वहीं बात रेकवरी रेट के करें तो राज में लोगों के ठीक होने की दर 98 दसब्लब 6-6 फीस दी है विवक्षी निताओं की प्रदर्शन के साथ शुरू हुआ सिरित कालिन सत्र का तीसरा दिन भी हंगामे के साथ शुरू हुआ सदन ने राज में शिक्षक बहाली प्रकरिया में हो रही लेट लतिवी को लेकर सरकार पर आरोप लगाए कि सरकार ही नहीं ववस्था में बिहार को बहदर नहीं बनाना चाहती है इसलिए बहाली प्रकरिया में देरी की जारी है इस दोरान सरकार के खिलाफ विपक्षी निताओ निताओं ने जमकर नारेबाजे भी कि इस दौरान निताओं ने MSP को कानूनी दर्जे की मांग को लेकर भी हंगामा मचाया बताते चले कि अब कल सत्र के अंतिम दिन होने वाला है जिसके बाद शूरीत कालिन सत्र समाप्त हो जाएगा बिहार के कई शहरों की हवा में सास लेन के लायक पहले जैसी साफ नहीं रही है बेते दिन मंगलबार को बिहार शरीप सबसे ज्यादा प्रदुशित शहर रहा जहां एक यू आई यानि की हवा की गुनवत्ता का इस्तर 418 पर पहुंच गया जो की स्टैंडर्ड क्वालिटी से 45 गुनादिक प्रदुशित है विश समेत उतरी भारत के अधिकांस शेहरों में प्रदुशन की स्थिती बहत खराब है विहार में अब तक 91 प्रतिशत दूसरी डोज की लगी वैक्सिन राज में वैक्सिनिशन का आकरा हर रोज बढ़ता जा रहा है और अब स्वास्ति मंत्री मंगल पांडी ने भी बताया है कि लक्ष से कई ज्यादा लोगों को वैक्सिन दी जा चुकी है उन्होंने सदन में कोरोना जाच इलाज और वैक्सिनिशन की स्थिती की बारे में जानकारी देते हुए बताया कि अब तक निर्धारित लक्ष का 91 प्रतिशत पहला डोज और लगवग 80 प्रतिशत दूसरा की द्वारा नहीं दिया गया है आपको बता दे कि बिहार में अब तक आठ करूर से ज्यादा कोरोना वैक्सिन की डोस दे दिये जा चुके हैं जो की लक्ष से ज्यादा है दर्भंगा को विहार की उपर आजदानी बनाने का आया प्रस्ताव बिहार की दर्भंगा जिली को उपर राजदानी का दर्जा देने की मांकी जोरान सभापती की सामने उन्होंने दर्भंगा की उपलब्दियों को भी गिनबाया साथ ही उन्होंने कहा कि दर्भंगा शोहर बिहार की उपर आजदानी बनने की पात्रता रखता है ऐसे में इसे पटना की बाद उपर आजद लेने का अग्रापी किया हालांकि बाद में ध्वानी मत से यह प्रसाव सदन में खारिस कर दिया गया कल जगरने के बाद आज राजद विधायक ने बढ़ाया दोस्ती का हाथ विधान सबा के शुईतकालिन सत्र के दोरान सदन के बाहर आरजेडी और बीजेपी विधायक की बीच बेती दिन जम कर गाली गलोच हुई थी लेकिन आज राजद विधायक भाई विरेंद्र की बाहर विधान सबाद जेक्ष को लिखित में शुकारत करते हुए भाई विरेंद्र के उपर एक्शन की मांगी है इस दोरान मीडिया के सबाद के जवाब देते हुए भाई विरेंद्र ने कहा कि हम दोनों सदन के सदस हैं और ऐसी बातें कभी-कभी हो जाती है सनी देवल की फिल्म गदर 2 की शूटिंग हुई शुड़ू बॉलवर अभीनिता सनी देवल और अमिशा पटील की फिल्म गदर जो सालों पहले रिलिज हुई थी वो आज भी फिल्म के दिवानों की पसंद में शामिल है आज भी इस फिल्म की तारीफ करती लोग नहीं थक फोटो में अमिशा और सनी देवल एक बर फिर से तारा सेहीं और सकीना की गेट अप में नजार आ रहे हैं तो वहीं बाकी टीम के लोग की साथ आर्मी ऑफिसर भी दिखाए दे रहे हैं इसकी कैप्शन में लिखा कि गदर 2 का मुहर्त शॉट भारत का साउथ अफरीका टू मेडिया से मुखातिब होते हुए कहा कि यह दोरा अभी भी पूर निधारित कारिक्रम की मुताबिक ही है पहला टेश्ट इस 17 दिसंबर से है इसलिए बीसी सी आई की पास अभी इस पर विचार विमर्स करने का समय है सारफ गांगुली ने आगे कहा कि अभी भारत नियुज इस लेंड की बीच दूसरा टेस्ट होने वाला है उसकी बात देखते हैं कि क्या होता है हरांकि उन्होंने यह जरूर कहा कि खिलाडियों की सुरक्षिया हमेशा से बीस से इसी आई की प्राथ मिक्ता रही है और इसका पूरा ध्यान रखा जाएगा तो जोले बढ़ते हैं आज की सवाल क्यों और आज की सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार आपके जिले में पंचाज चुनाव संपन हुए है या फिर नहीं आप अपने जवाब हमें कमेंट सक्सें में कमेंट करके ज़रू बता है और विहां चवरे खब्लों से अपडेटे रहने के लि नमस्का